The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Live TV और मैं हूं आपके साथ मुनमुन रहमान। अर्नब गोस्वामी हाईकोर्ट में बिना शर्त माफी मांगेंगे और एक हफ्ते के अंदर हल्फनामा भी दाखिल करेंगे। पूरा मामला आपको बताते हैं कि आखिरकार किस मामले में अर्नब गोस्वामी बिना शर्त के माफी मांगेंगे और एक हफ्ते में हाईकोर्ट में जवाब भी दाखिल करेंगे, हल्फनामा भी दाखिल करेंगे। दरअसल आर के पचौरिया मामले में अर्नब गोस्वामी ने जो कुछ किया, जिस तरीके से मीडिया ट्रायल किया, उसको लेकर उनके खिलाफ मामला दर्ज था और उसी को लेकर अब अर्नब गोस्वामी जो हैं हाईकोर्ट में बिना शर्त माफी मांगने को तैयार हो गए हैं। इसी के साथ आपको यह भी बता दें कि अर्नब गोस्वामी एक हफ्ते के अंदर हल्फनामा भी दाखिल करेंगे। पूरा मामला आपको समझाते हैं। सबसे पहले आप ये लाइव लॉ का ट्वीट देखिए जिसमें आ, कहा गया है, रिपब्लिक टीवी के प्रबंधक निदेशक और प्रधान संपादक अर्नब गोस्वामी ने दिल्ली हाई कोर्ट को बताया है कि वो 2016 में टेरी के पूर्व कार्यकारी उपाध्यक्ष आर के द्वारा दायर एक अवमानना मामले में बिना शर्त माफी मांगेंगे। तो ये पूरा मामला आप समझे। मामला और भी अच्छे से समझने के लिए खबर देखिए, हिंदुस्तान लाइव की ये खबर है। खबर में लिखा है, अर्नब गोस्वामी बिना शर्त के माफी मांगने को तैयार हो गए हैं, हाई कोर्ट में एक सप्ताह के अंदर हल्फनामा देंगे। वरिष्ठ पत्रकार अर्नब गोस्वामी ने दिल्ली हाई कोर्ट से कहा है कि वो टेरी के चेयरमैन आर के पचौरिया की ओर से दायर अवमानना केस में बिना शर्त माफी मांगने को तैयार हैं। आर के पचौरिया ने किया था केस। तो आर के पचौरिया ने अवमानना को लेकर अर्नब गोस्वामी पर केस दर्ज किया था, जिसको लेकर अब अर्नब गोस्वामी इस पूरे मामले को लेकर बिना शर्त माफी मांगने को तैयार हो गए हैं। आगे खबर में देखिए लिखा है, वरिष्ठ पत्रकार अर्नब गोस्वामी ने दिल्ली हाईकोर्ट से कहा है कि वो टेरी के पूर्व चेयरमैन आर के पचौरिया की ओर से दायर अवमानना केस में बिना शर्त माफी मांगने को तैयार हैं। गोस्वामी के खिलाफ ये केस 2016 में किया गया था। अदालत के फैसले के बावजूद पचौरी के खिलाफ मीडिया रिपोर्ट, रिपोर्टिंग को लेकर ये केस दर्ज कराया गया था। जिस तरीके से मीडिया रिपोर्टिंग उन्होंने की उसको लेकर आ, उनके खिलाफ जो है वो केस दर्ज कराया गया था। अर्नब रिपब्लिक टीवी, रिपब्लिक मीडिया के एमडी और एडिटर इन चीफ हैं। आपने देखा अर्नब गोस्वामी किस तरीके से वो मीडिया ट्रायल्स करते हैं, किस तरह की चीज़ें करते हैं और जो उनकी भाषा शैली है उसे भी आप अच्छे से जानते हैं। चीख चीख कर वो आ, मीडिया ट्रायल्स करते हैं और किस तरीके से लोगों को बदनाम करते हैं, उन पर तंज कसते हैं, टिप्पणियाँ करते हैं, ये किसी से छिपा नहीं है। और उसी को लेकर अर्नब जो है वो समय समय पर घिरते भी नजर आए हैं। इससे पहले भी आपको याद होगा अर्नब को पुलिस ने गिरफ्तार किया था, पुलिस ने डिटेन किया था क्योंकि उन पर आरोप लगा था कि उन्होंने एक इंटीरियर डिजाइनर से अपने ऑफिस का काम करवाया और उसके बाद उन्हें पैसे नहीं दिए, जिसके बाद उसने आत्महत्या कर ली। इस पूरे मामले में भी अर्नब गोस्वामी का नाम जो है वो बहुत उछला था और उसको लेकर उनकी गिरफ्तारी भी हुई थी। खबर देखिए आगे लिखा है, लाइव लॉ की एक रिपोर्ट के मुताबिक 17 अप्रैल को वरिष्ठ पत्रकार की ओर से पेश वकील मलविका त्रिवेदी ने जस्टिस मनमीत प्रीतम सिंह अरोड़ा की अदालत में कहा कि वो अपने मुवक्किल की ओर से बिना शर्त माफी मांगते हुए हल्फनामा एक सप्ताह के अंदर दायर करेंगी। गोस्वामी के अलावा कुछ अन्य लोगों के खिलाफ भी केस दर्ज किया गया था इस पूरे मामले में। तो यहाँ पर आप मामला समझे कि आर के पचौरिया की अब, को अवमानना और मीडिया ट्रायल्स को लेकर, मीडिया रिपोर्टिंग्स को लेकर के यहाँ पर अर्नब पर केस दर्ज था, जिसको, जिसके बाद अर्नब अब माफी मांगने को तैयार हो गए हैं, वो भी बिना शर्त। आगे खबर में लिखा है, पचौरी जिनकी वर्ष 2020 में मृत्यु हो गई थी, पचौरी ने यह कहते हुए याचिका दायर की थी कि उनके खिलाफ चल रही एक जांच प्रक्रिया की रिपोर्टिंग में मीडिया हाउस अदालत के दो आदेशों की अवमानना कर रहे हैं। याचिका में दलील दी गई कि मीडिया घरानों, घरानों को आरोपों के संबंध में किसी भी समाचार रिपोर्ट या लेख या राय को प्रकाशित करने से पूरी तरह से रोक दिया गया था। गोस्वामी उस वक्त टाइम्स now के एडिटर इन चीफ थे। इस मामले की अगली सुनवाई अब 29 अप्रैल को होगी। यहाँ पूरा मामला समझे कि पचौरिया ने अर्नब गोस्वामी पर उनके खिलाफ गलत मीडिया रिपोर्टिंग्स को लेकर अवमानना मामला जो है वो दर्ज कराया था, जिसको लेकर अब अर्नब गोस्वामी इस पूरे मामले को लेकर माफी मांगने को तैयार हैं। इस पूरे मामले की अगली सुनवाई 29 अप्रैल को होनी है। इसी के साथ एक सप्ताह का वक्त भी मांगा है उनके वकील ने, जिसमें वो हल्फनामा जो है वो दाखिल कर, दाखिल करेंगे। आपको बता दें कि अर्नब गोस्वामी पर पहला ऐसा मामला नहीं है जिसमें उन पर इस तरह के आरोप लग रहे हैं कि उन्होंने मीडिया रिपोर्टिंग गलत तरीके से की या फिर मीडिया ट्रायल उन्होंने गलत तरीके से किया। आपको सुशांत सिंह रिया चक्रवर्ती का मामला खूब अच्छे से याद होगा, जिसमें तमाम मीडिया आउटलेट्स ने, तमाम मीडिया चैनल्स ने किस तरीके से अपनी भद्द पिटवाई और उसको लेकर रिया चक्रवर्ती को लेकर जिस तरीके से उन्होंने मीडिया ट्रायल किया वो बेहद ही शर्मनाक था। अर्नब का चैनल भी उन्हीं में से एक था। अर्नब ने भी खूब तरी, आ, कई तरह की जो हैं वो चीज़ें कही रिया चक्रवर्ती को लेकर, मीडिया ट्रायल से लेकर मीडिया रिपोर्टिंग को लेकर किस तरीके से अर्नब गोस्वामी ने इस पूरे मामले को लेकर टीका टिप्पणी की। और भी कई मामले हैं जिसको लेकर अर्नब गोस्वामी जो हैं वो अक्सर मुश्किलों में घिरते हुए नजर आए हैं। ऐसा ही एक मामला आपको बता दें कि महाराष्ट्र में देखने को मिला था, जिसमें अर्नब गोस्वामी पर यह आरोप लगा था कि उन्होंने एक इंटीरियर डिजाइनर से काम करवाया, जिसके बाद उन्होंने पेमेंट नहीं दी और पूरा मामला जो है वो सुसाइड केस, सुसाइड केस आत्महत्या से जोड़ करके देखा गया। उस वक्त की एक खबर मैं आपको दिखा रही हूं जिसमें अर्नब गोस्वामी की मुश्किलें लगातार बढ़ गई थी, जिसके बाद उनकी गिरफ्तारी भी हो गई थी। महाराष्ट्र विधानसभा में उनके खिलाफ एक प्रस्ताव भी पेश कर दिया था। ये बीबीसी की खबर है उस वक्त की खबर में दिखाया है कि रिपब्लिक चैनल के मुताबिक मुंबई पुलिस की एक टीम सुबह सुबह जो है वो अर्नब गोस्वामी के घर पहुंच गई थी और उन्हें पुलिस वैन में उठाकर अपने साथ ले गई थी। समाचार एजेंसी पीटीआई के अनुसार पुलिस का कहना है कि अर्नब गोस्वामी को तिरपन साल के एक इंटीरियर डिजाइनर की आत्महत्या के मामले में उस वक्त गिरफ्तार किया गया था। इसके वीडियोस, तस्वीरें सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हुई। खबर आने के तुरंत बाद ही ट्विटर पर हैशटैग अर्नब गोस्वामी ट्रेंड भी करने लगा था। इसको लेकर कई राजनेताओं ने अपनी प्रतिक्रिया दी थी। कई राजनेता या फिर ये कहा जाए कि बीजेपी के नेताओं ने अपनी प्रतिक्रिया दी और इसकी निंदा की थी। उस वक्त केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने अर्नब गोस्वामी स्वामी पर जो कार्रवाई हुई थी उसकी निंदा की थी और कहा था कि इसने इमरजेंसी के दिनों की याद दिला दी। हालांकि अब किस तरीके से पत्रकारों पर लगातार नकेल कसी जा रही है, उन्हें लगातार उनकी गिरफ्तारियां हो, हो रही हैं। सिद्दीक कप्पन जैसा मामला आपके सामने है जिसमें वो हाथरस रिपोर्टिंग के लिए जा रहे थे और उसके बाद किस तरीके से उन्हें इतने लंबे समय के लिए जेल में रखा गया। हालांकि अब उन्हें जमानत जो है वो मिल गई है। उस पर ये जो नेता है वो कुछ नहीं बोलते, लेकिन अर्नब गोस्वामी पर तब उस वक्त जो है इन नेताओं की प्रतिक्रिया बढ़ चढ़कर सामने आई थी। ट्वीट करके प्रकाश जावड़ेकर ने कहा था उस वक्त कि मुंबई में प्रेस पत्रकारिता पर जो हमला हुआ है वो निंदनीय है, ये इमरजेंसी की तरह ही महाराष्ट्र सरकार की कार्रवाई है, हम इसकी भर्त्सना करते हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि लाइव लॉ की एक खबर के मुताबिक मुंबई पुलिस ने अर्नब गोस्वामी को 2018 के एक मामले में आईपीसी की धारा 306 के तहत गिरफ्तार किया था। 2020 में अर्नब गोस्वामी को गिरफ्तार किया था 2018 के एक मामले को लेकर। रिपब्लिक टीवी के मुताबिक ये केस बंद हो चुका था जिसे दोबारा खोला गया। आपको बता दें कि मई 2018 में कथित तौर पर आत्महत्या से पहले लिखे एक खत में आरोप लगाया था, उन्होंने आरोप लगाया था कि अर्नब गोस्वामी ने रिपब्लिक नेटवर्क के स्टूडियो का इंटीरियर डिजाइन कराने के, कराने के बाद उसका भुगतान नहीं दिया, यानी कि पैसे नहीं दिए। 2020 सितंबर में महाराष्ट्र विधानसभा में रिपब्लिक टीवी के संपादक अर्नब गोस्वामी के खिलाफ विशेषाधिकार हनन का प्रस्ताव भी दाखिल किया गया था, जिसे विधानसभा ने स्वीकार भी कर लिया था। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये गोदी मीडिया के एंकर, इन पर अक्सर कार्रवाई देखी जाती है, हेट स्पीच के मामलों को लेकर, मीडिया ट्रायल्स के मामले को लेकर, मीडिया रिपोर्टिंग के मामले को लेकर, इनके टीका टिप्पणी और भड़काऊ चीजों को लेकर, लेकिन उसके बावजूद भी ये बाज नहीं आते हैं। अकेले ऐसे अर्नब गोस्वामी नहीं, नहीं है एंकर या पत्रकार जिन पर इस तरह की कार्रवाई हुई है, और भी इस लाइन में है, लेकिन उसके बावजूद भी ये लोग बाज जो है वो नहीं आते हैं। अब अर्नब गोस्वामी जिस तरीके से घुटनों पर आकर माफी मांगने को तैयार हो गया है, उसे लेकर आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।
The live TV, सच सबसे आगे।